नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी टाइम चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमारा जो स्टडी का टॉपिक रहेगा वो है रफाएल डील। जी हाँ, यूपीए सरकार और एनडीए के बीच में एक घमासान युद्ध एक प्रकार से छिड़ा हुआ है कि जो रफाएल डील है उसका श्रेय किसको जाना चाहिए, और कांग्रेस जो है अब जो रफाएल डील जो लगभग कंप्लीट हो चुका है इंडिया और फ्रांस के बीच में, उसको एक स्कैम के रूप में देख रही है, बहुत बड़ा घोटाला वो ये इसको कह रही है। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो रफाएल डील है बेसिकली वो इंडिया के लिए अच्छा है कि नहीं है। तो इस वीडियो को देखने के बाद में आप खुद ही विचार कीजिए कि कौन से दोनों गवर्नमेंट में से एक की डील बढ़िया थी जिससे हिंदुस्तान को फायदा होगा। इसके लिए आप प्लीज आप मेरे कमेंट बॉक्स पे आके कमेंट भी करिएगा। तो बने रहिए आप कुछ समय तक मेरे साथ में। तो देखिए, रफाल, रफाल जो है बेसिकली दो शब्दों से मिलके बना है। रैफ का मतलब हीलर, एल का मतलब गॉड इन अरेमेक। अरेमेक एक प्रकार से ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस होती हैं, तो एक प्रकार से कह सकते हैं गॉड इज हीलर या गॉड हैज हील्ड। तो इस रफाल जेट का बहुत सुंदर नाम है। फ्रांस की जो एक कंपनी है डसॉल्ट एविएशन, वो इस आ, फाइटर प्लेन को बनाती है। ओके, तो इसकी जो शुरुआत है बेसिकली आ, मतलब जो आ, इंडिया को जो ज़रूरत पड़ी थी वो कारगिल की लड़ाई के बाद में पड़ी थी, क्योंकि कारगिल के युद्ध जो 1999 इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, इंडिया उसमें जो विजयी रहा था, उस समय इंडिया को कुछ फाइटर प्लेन्स की कुछ कमी मिली थी और उस जो भी जहाज़ जो थे उस समय इतने अपग्रेडेड जहाज़ नहीं थे, और उस कमी को भरने के लिए जो उस समय की जो गवर्नमेंट थी श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की, उन्होंने उसको स्टार्ट किया था। मतलब प्रोसेस जो था श्री अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे आ, कमी जो थी जहाज़ों की फाइटर प्लेन्स उसको भरने के लिए एक प्रोसेस शुरू हुआ, लेकिन वो प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाया क्योंकि उनकी जो सरकार थी 2004 के बाद में गिर गई और यूपीए की सरकार आई। तो 2007 में मनमोहन सिंह ने इस प्रोसेस को फाइनल किया और एक टेंडर निकाला था। 126 जो उस समय फाइटर जेट्स जो थे उनको कंप्लीट भरना था। तो इंडिया को उस समय पे मल्टी रोल जो कॉम्बैट एयरक्राफ्ट था मीडियम टाइप का जो चाहिए था, तो twin engine medium multi role combat aircraft जिसको हम कहते हैं M M R C A, उन्होंने इसके लिए टेंडर्स निकाले थे और बहुत सारी कंपनियों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। और जो फाइनल जो बिडर जो था वो था डसॉल्ट एविएशन का फाइटर राफेल। ठीक है, तो अब देखिए ये जो डील जो थी इतनी सटीक नहीं बैठ पाई क्योंकि उसके कुछ कमियाँ रह गई थी। तो इससे पहले मैं आपको पहले बता देता हूँ कि कौन सी दो कंपनियाँ जो थी जिनके बीच में फाइनल बैटल हुआ था? तो देखिए बहुत सारी कंपनियों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, जिसमें सुखोई जैसे और आपके ग्रिपन हो गया, सैब्स के, उसके बाद आपके ये देखिए टाइफून, यूरो फाइटर टाइफून हो गया, आपके एफ़ सिक्सटीन हो गए, ठीक है, और रफाल हो गया। तो देखो इन दोनों के बीच में फाइनल बैटल रहा था और इन दोनों में से देखो क्या-क्या इनके फीचर्स थे जिससे कि रफाल विजयी रहा। देखो कौन-कौन है मेकर, जो रफाल है उसको डसॉल्ट एविएशन बनाती है, टाइफून को यूरो फाइटर, ये दो कंपनियाँ चलाती हैं, ठीक है। अब देखिए इनके कॉस्ट देखिए, कॉस्ट जो है रफाल का वो 55 मिलियन यूरो था और जो टाइफून था वो भी लगभग 55 मिलियन यूरो के आसपास आता था, ठीक है। उसके बाद ये कहाँ कहाँ पे यूज होते हैं, रफाल जो है बेसिकली फ्रांस की आर्मी में और उसकी नेवी में यूज होता है, और जो टाइफून है वो आपकी साउथ अफ्रीका हो गया, Austria, Germany, Italy, Saudi Arabia और स्पेन में यूज होता है, ठीक है। और रफाल में एक से दो इसमें क्रू मेंबर्स आ सकते हैं और उसकी जो लेंथ है टोटल 15.3 मीटर रही, और जो टाइफून है उसमें केवल एक, एक ही क्रू मेंबर बैठ सकता है। इसकी जो टोटल लेंथ है 16 मीटर के आसपास है। और मैक्सिमम स्पीड देखिए रफाल की है 1321 माइल्स पर आवर, और जो टाइफून है, टाइफून की जो टोटल स्पीड है, मैक्सिमम स्पीड है वो है 1550 माइल्स पर आवर। तो स्पीड के मामले में टाइफून जीत गया, बट क्रू मेंबर्स के मामले में रफाल जीत गया, क्योंकि उसमें दो मेंबर्स तक बैठ सकते हैं, इसमें एक बैठ सकता है, ठीक है। अब देखिए वेट, देखिए वेट बड़ा इसमें लाजवाब है। रफाल का वेट 14,016 केजी और जो टाइफून है वो 16,000 केजी। तो इसका मतलब वेट के मामले में जो रफाल है वो फिट बैठता है क्योंकि लाइट है, ठीक है, और ये थोड़ा सा इससे हैवी है 2000 किलोग्राम। अब देखिए रेंज देखिए कितना रेंज तक ये जा सकता है, ये है 1200 माइल्स तक और 1800 माइल्स तक टाइफून जा सकता है। तो टाइफून रेंज के मामले में जीतता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, अब देखिए इनमें क्या-क्या वेपन्स आ सकते हैं। रफाल जो है उसके अंदर माइका जो मिसाइल्स हैं बहुत ही वर्ल्ड की टॉप मिसाइल्स में से आती हैं, एयर टू एयर मिसाइल्स होती हैं माइका, ठीक है। Long range stand off missiles, Exocet and anti ship missiles, laser guided bombs. ये जो लेजर गाइडेड बॉम्ब्स है इसने बड़ा जबरदस्त रोल निभाया था कारगिल की लड़ाई में, जिस समय हमारे जो फाइटर्स जो थे जब वो ऊपर से पहाड़ों के ऊपर से गुजरते थे तो नीचे जो दुश्मन जो था वो बड़े आसानी से उन पहाड़ों में छुप जाता था। तो उस समय वेपन्स गिराना बहुत टफ रहता था, कहीं कोई गलत जगह वेपन ना गिर जाए। एक्यूरेट वेपन्स गिराने के लिए लेजर गाइडेड वेपन्स की जरूरत पड़ी थी। तो इंडियन एयरफोर्स ने कुछ अपग्रेड करना पड़ा अपने फाइटर्स को, तब जाकर वो यूज हुआ। तो लेकिन रफाल में ये टेक्नोलॉजी बनी बनाई मिलेगी। अब देखिए टाइफून में क्या क्या था।
आपके Sidewinder air to air missiles, anti radar missiles, Mauser cannons and laser guided bombs. तो ये इनके बीच में डिफरेंस था। इंडिया को रफाल बहुत सही सटीक बैठा, ठीक है। तो दोस्तों ये था कंपैरिजन इन दोनों के बीच में, लेकिन इन दोनों में से जीता रफाल, ठीक है। अब देखिए जब रफाल जीता आखिरकार, तो जो यूपीए सरकार थी उसने 126 जेट्स के लिए जो ऑर्डर था वो दिया था, और ये जो डील था कम से कम आपके 12 से लेके 10 बिलियन डॉलर तक का डील था। अब डील में देखिए क्या क्या खास बात थी, पहले मैं आपको बता देता हूँ दोनों डील्स के बारे में, फिर उसके बाद इनके कंपैरिजन देखते हैं। तो 126 जेट्स में से जो यूपीए सरकार थी उसने 18 जो जेट्स जो थे वो फ्लाई अवे कंडीशंस पे आने के लिए राजी करवाया उनको, मतलब कि बने बनाए जो 18 जेट होंगे वो 18 आएँगे और बाकी के जो 108 बचेंगे वो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ में मिलके जो डसॉल्ट एविएशन होगी वो बनाएगी, ठीक है। अब इनके बीच में जो नेगोशिएशंस तो थे, अब डील तो हो रही थी लेकिन नेगोशिएशन शुरू हो गया, कम से कम दो साल तक ये मामला लटका रहा, ठीक है। इसमें मेन मुद्दा था ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए, ठीक है। लेकिन ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी जो डसॉल्ट एविएशन जो थी उसको जो यूपीए सरकार ने ये कहा कि आपको जो एक गारंटी देनी पड़ेगी कि जो 108 आप जो जेट आप हमको दोगे उनका क्वालिटी कंट्रोल प्रोडक्शन आप हमें गारंटी दो उसके लिए। लेकिन जो डसॉल्ट जो एविएशन जो थी वो उस बात पे नहीं मानी, क्योंकि उनके हिसाब से ये जो एचएएल जो था उस समय तक उसकी जो जो मैन पावर जो थी वो उस टेक्नोलॉजी को हैंडल करने के लायक नहीं थी, वो उनके अकॉर्डिंगली था, ठीक है। अच्छा, अब देखिए, अब पंगा ये था कि आपने प्लेन्स तो खरीद लिए लेकिन उनकी कोई भी वेपन्स की जो पैकेज है वो वहाँ उस डील में मेंशन नहीं था, ट्रेनिंग के कॉस्ट की मेंशन नहीं थी, सप्लाईज और लॉजिस्टिक्स की मेंशनिंग नहीं थी। तो इसका मतलब ये था कि 126 जेट्स के अलावा सरकार को इन अलग से जो वेपन्स हैं उनकी पैकेजिंग है, सप्लाईज लॉजिस्टिक्स के लिए एक और डील करनी पड़ती, तो ये कॉस्ट एस्केलेशन करता, ठीक है। तो ये जो डील थी ये सक्सेसफुल नहीं हो पाई क्योंकि 2014 में फिर उनकी सरकार गिर गई तो बीजेपी सरकार इसमें आती है, ठीक है। तो अब 126 में से केवल जो है 36 जो ट्विन इंजन फाइटर्स हैं उनके लिए सरकार ऑर्डर देती है। और जो रफाएल डील है वो 10 अप्रैल 2015 में मोदी जी जब फ्रांस गए थे तो उस समय अनाउंस किया था, और 26 सितंबर 2017 में जब वहाँ के राष्ट्रपति होलांदे जब इंडिया आते हैं तब ये साइनिंग हो जाती है। तो 7.87 बिलियन डॉलर की ये डील थी, ठीक है, और टोटल अट्ठावन हजार करोड़ रुपए इसमें इंडिया के लग रहे थे, ठीक है। 36 ट्विन इंजन फाइटर्स आने थे, ठीक है, जिसके लिए सरकार ने 15 परसेंट जो था एडवांस उनको पहले से दे दिया था, ठीक है। अच्छा, आप देखिए इसमें इसके बेनिफिट क्या थे, आपको बेनिफिट बता देता हूं कि जो इंडिया थे उनको सबसे पहले तो जो जो प्लेन होगा उसके स्पेयर पार्ट्स मिलते, सेकंड उसकी वेपनरी मिलती, वेपन भी साथ में आ रहे थे, ठीक है। और वेपन्स में देखिए मीटियोर मिसाइल्स, माइका मिसाइल्स, ये one of the best missiles है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। उसके बाद देखिए 30 परसेंट जो 7.8 बिलियन यूरोज जो था, 7.8 बिलियन यूरोज का जो 30 परसेंट है दसॉल्ट एविएशन इंडियन जो मिलिट्री एरोनॉटिक्स में खर्च करती, ठीक है। और बाकी का जो 20 परसेंट है उसमें वो जो है जो इंडिया में लोकल प्रोडक्शन किसके लिए, रफाल के जो कंपोनेंट्स होते हैं, रफाल के कंपोनेंट्स बनाने में लोकल प्रोडक्शन वो इंडिया में करती, तो मेक इन इंडिया में वो हाथ डालती और उसके लिए वो रिलायंस के साथ में मिलके, जो अनिल अंबानी की जो रिलायंस एरोस्पेस है उसके साथ में मिलके एक जॉइंट वेंचर वो बनाएंगे रिलायंस डिसॉल्ट करके, ठीक है, और जो जिसका प्लांट जो है नागपुर में लगेगा। तो ये दोनों मिलके जो इनके लोकल कंपोनेंट्स होंगे वो इंडिया में बनाएंगे। तो इस प्रकार से 50 परसेंट टोटल जो इनके बीच में डील होगी, टोटल पैसे का 50 परसेंट पैसा तो रिसॉल्ट एविएशन इंडिया में खर्च करने को तैयार हो गया, ठीक है। अब देखिए आप इसके इनके बीच में कंपैरिजन देखिए। अब देखिए आइटम क्या था, डसॉल्ट एविएशन था, 126 जो है यूपीए ने डील डील रखी थी और अब एनडीए ने 36 एयरक्राफ्ट की डील रखी थी, ठीक है। अब देखिए कंपनी कौन सी है, पार्टी अलाउड इन्वॉल्व, कौन सी पार्टी इसमें इन्वॉल्व है, डसॉल्ट एविएशन और इंडियन गवर्नमेंट, ठीक है। इंडियन गवर्नमेंट भी अब यूपीए सरकार में इन्वॉल्व थी, लेकिन अब देखिए यहाँ पे फ्रेंच एंड इंडियन गवर्नमेंट, तो यहाँ पे कंपनी और इंडियन गवर्नमेंट इन्वॉल्व थी यूपीए के टाइम पे। अब यहाँ पे फ्रांस और इंडियन गवर्नमेंट, मतलब दोनों गवर्नमेंट्स के बीच में ये डील है, ठीक है। नंबर ऑफ एयरक्राफ्ट्स, कितने एयरक्राफ्ट्स, 126 थे, जिसमें से 18 फ्लाईवे कंडीशंस में 108 लाइसेंस मैन्युफैक्चरिंग के लिए, ठीक है। सबसे बड़ी बात, अब कांग्रेस ये कहती है कि हमने टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की बात करी थी, लेकिन दोस्तों टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की कोई बात नहीं थी, वहां पर केवल लाइसेंस मैन्युफैक्चरिंग थी। मतलब एचएएल को एक लाइसेंस मिल जाता कि आप इंडिया में उनको डेवलप करो, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की बात तो वहां पर कहीं भी आती ही नहीं है, ठीक है। अब देखो, लेकिन जो एनडीए को जो टेक्नोलॉजी मिलती है वहां पर इनको transfer of sophisticated design technology 100 percent देने को वो तैयार है, ठीक है। अब देखिए वैल्यू देखिए 10.18 बिलियन यूरोस, मतलब छियासठ हजार एक सौ पचास करोड़ 126 जहाजों के मिल रहे थे। और यहाँ पर जो इनकी जो डील है 7.87 बिलियन यूरोस, ठीक है, जिसमें से 3.3 बिलियन प्लस पूरा एयरक्राफ्ट के साथ में, तो मतलब अट्ठावन हजार करोड़ की ये डील है अब एनडीए की, ठीक है।
अब देखिए कॉस्ट क्या है, मतलब एक जहाज़ का क्या कॉस्ट पड़ता है, इन्फ्लेशन मिला के 3.9 परसेंट इन्फ्लेशन अगर यूपीए के टर्म से मिलाएँ तो सात सौ पैंसठ पॉइंट चार करोड़ का एक जहाज़ यूपीए के टाइम पे बनता है। अब जो एनडीए के टाइम पे छह सौ छियानवे करोड़ प्लस उसके वेपन्स भी इंक्लूडेड है, ठीक है। अब देखिए क्या क्या उसमें फैसिलिटी आपको मिल रही है, इंडिया स्पेसिफिक एनहांसमेंट या प्रोविजंस। अब देखिए ये डील में था ही नहीं, ठीक है, मतलब जहाज़ के साथ में और क्या क्या एक्स्ट्रा आपको मिल रहा है वो डील में कहीं बात नहीं थी। अगर चाहिए तो उसके लिए आपको अलग से डील करनी पड़ेगी, जिसके लिए आपको 1705 करोड़ रुपया पर एयरक्राफ्ट एक्स्ट्रा देना पड़ता। लेकिन अब देखिए एनडीए सरकार ने जो करी है उसमें आपको क्या क्या मिल रहा है। सबसे पहले इजरायली हेलमेट माउंटेड डिस्प्लेस, ठीक है, मतलब इतना जबरदस्त उस हेलमेट का डिस्प्ले रहता है, आपको पूरा का पूरा सोफिस्टिकेटेड पूरा एकदम आइटम है, ठीक है। Ability to start and operate at high altitude airfields like Leh, ठीक है। Enhance infrared search and track sensors, potent electronic jammer pods, ये देखिए इतनी सारी फैसिलिटी अब ये इस डील में मिल रही है एनडीए के डील में, ठीक है। अब देखिए कॉस्ट इंडाइसेस वेरी इंपॉर्टेंट, जो यूपीए सरकार थी उसने फिक्स्ड इन्फ्लेशन के हिसाब से 3.9 परसेंट लिया था, लेकिन एनडीए सरकार ने उसको 3.5 परसेंट इंडेक्स बेस्ड इन्फ्लेशन उसको लिया है, ठीक है। अब कॉन्ट्रैक्ट फाइनलाइज्ड उनके टाइम पे नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पर एनडीए सरकार में नरेंद्र मोदी और होलांदे के बीच में कंप्लीट होता है, ठीक है। अब देखिए परफॉर्मेंस बेस्ड लॉजिस्टिक्स, यूपीए सरकार में परफॉर्मेंस बेस्ड लॉजिस्टिक्स का कोई मेंशनिंग ही नहीं है, ठीक है। लेकिन आप एनडीए सरकार के बीच में 350 मिलियन यूरोस का ये बात है, तो मतलब लॉजिस्टिक सपोर्ट भी आपको डसॉल्ट एविएशन जो है वो देगी, वो उनके टाइम पे नहीं थी। वेपन्स देखिए, वेपन्स के बारे में यहाँ कोई मेंशन नहीं है यूपीए सरकार में, लेकिन वेपन्स के बारे में यहाँ पे पूरा मेंशनिंग है। 700 मिलियन यूरोज मतलब 5180 करोड़ तक के जितने भी जो वेपन्स होंगे वो आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। Air to ground Meteor missiles, ठीक है, माइका मिसाइल्स, इतनी जबरदस्त, मतलब 150 किलोमीटर तक रेंज है, 80 किलोमीटर तक रेंज है, ठीक है। क्लोज कॉम्बैट मिसाइल्स, देखिए कितनी जबरदस्त, ये सब इंफ्रारेड गाइडेड बॉम्ब्स हैं, ठीक है। ये सब उस जहाज के साथ में आपको आने वाले हैं। स्पेयर पार्ट्स और इंजन के बारे में देखिए, यूपीए सरकार में कोई मेंशन नहीं था, लेकिन एनडीए सरकार में 13,326 करोड़ के स्पेयर पार्ट्स और इंजन यहाँ पर आएँगे, ठीक है। अब देखिए मैन आवर्स देखिए, यहाँ पे 8.37 करोड़ मैन आवर्स, ठीक है, यहाँ पर मैन आवर्स की कोई बात ही नहीं है, ठीक है। अब देखिए ट्रेनिंग के बारे में आप बात करें तो एनडीए यूपीए सरकार में कोई ट्रेनिंग की बात नहीं आती है, लेकिन एनडीए सरकार में 10 आईएएफ पर्सनल, जिसमें से 3 IAF pilots plus additional guarantee for 60 hours of uses of training aircraft, तो ट्रेनिंग के लिए एनडीए सरकार में भी बात आती है। तो फ्रेंड्स ये आपके सामने इन दोनों सरकारों के जो डील्स थे 126 एयरक्राफ्ट और 36 एयरक्राफ्ट, उनके बीच में जो डील्स थे उनका पूरा का पूरा यहाँ पर कंपैरिजन है। तो अब आप यहाँ पर डिसाइड करिए कि कौन सी दोनों सरकारों में से जो सरकार थी उसकी डील सबसे बेस्ट है पूरे देश के लिए। प्लीज़ आप इस कमेंट बॉक्स पे आके कमेंट करके अपने व्यूज़ रखिए और ये बताएँ सरकार को जो कि हम लोगों को इस्तेमाल करके हमें फूट डाल के डील्स जो हो रही हैं देश के हित में उनको मुद्दा बना के अपना वोट बैंक बना रही हैं। तो please do share this video, like and subscribe. Thanks for watching.